नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का पाथ साइंडर पर दोस्तों इंडियन अग्रिकल्चर के पंद्रवे क्लास में हम सस्केनिबल अग्रिकल्चर की चर्चा को आगे बढ़ाएंगे और आज हम डिसकस करने वाले हैं इंटी ग्रेटेटेट पेस्ट मैनेजमेंट दोस्तों पिछ्ट्रे क्लास में हमने समझा एंटी व्यूट्रियेंट मानेजमेंट तो कुछ हो ऐसा ही लेकिन अधेश眉दफे ऐलग है तो बस आप इस number पर call कर सकते हैं आपको number दिया हुआ है और यह KC10 आपको code है जिसका आपका इस्तमाल करना है और इस number पर आपको call करना है तो आईए इसके साथ आज की class जल्दी से start करते हैं तो दोस्तों अगर आप खेती करते हैं तो सबसे बड़ा नुकसान एक किसान को जो जेलना पड़ता है वो होता है पेस्ट के वज़े से loss तो अगर W.E.F की बात करें वर्ल्ड इकॉन्विक फोरम की बात माने तो 40% of the global crop production प बढ़ती जा रही है और इसके वज़े से और भी ज्यादा नुकसान इसे बढ़ते जा रहा है बढ़ता ही जा रहा है आपने रिसेंटली देखा था कि कैसे भारत में बहुत ज्यादा कुछ साउधी अरेबिया ओमान और एफ्रिकन इलाके साहिल रीजन से आफ्रिका के वहा पेस्टिसाइड का इस्तमाल करें लेकिन पेस्टिसाइड अगर आप बहुत ज्यादा इस्तमाल करेंगे तो उससे आपके मेरी जैसे लोग जो end of the day उस प्रोड़क्ट को कंज्यूम कर रहे है उसका उनका हेल्थ डैमेज होगा इंपक्ट होगा प्रेगनेंट विमन छोटे देखें तो over time soil भी impacted हो जाता है air pollution होता है water pollution होता है और कहीं ना कहीं soil भी उर्वरशमता fertility long run में कम हो जाती है इसके सिवा अगर हम social impact देखें तो वो अलग है pesticides are very much connected with farmer suicide as well तो 15-20% of suicide अगर आप देखें तो pesticide self poisoning काफी आदा कारण रहा है उसके पीछे तो वो भी एक कारण है तो इसलिए अब करे तो करे क्या तो इसमें एक इलाज है integrated pest management तो integrated pest management दोस्तों एक sustainable agriculture strategy है जो की focus करता है कि भाई insects, weeds, pests and अन्य disease जो की fungal disease, bacterial disease इनसे होते हैं उनको solve करना है तो combination of techniques का इस्तमाल करें क्या-क्या techniques, physical techniques का इस्तमाल करें, chemical techniques का इस्तमाल करें, biological techniques का इस्तमाल करें और cultural techniques का भी इस्तमाल करें तो अब क्या है physical technique, chemical technique, biological technique हम सब अभी देखेंगे bottom line is combination of steps use कीजिए, सिर्फ और सिर्फ महस pesticide पर अपनी निरभरता मत बढ़ाईए, अन्य technique भी है, pest management के, weed management के, उन सब पर भी focus कीजिए और उनको integrate कर दीजिए, तो बन गया कौन सा तरीका, integrated pest management का तरीका, तो ये cost effective है, environmentally sound है, socially भी acceptable है, तो अगर हम IPM की बात करें, integrated pest management की बात क बाला है, साथ-साथ अगर आप IPM follow करेंगे, तो अकेले pesticide से हुई हो रहा है, कि soil की fertility काम होती जा रही है, biodiversity बहुत जादा loss हो जा रहा है, soil में जबा पेस्टिसाइड शिडखते हैं खेत में, तो सिर्फ targeted pest नहीं है, अन्य जीव जो की फायदेमंद होते हैं, soil के लिए वो कहती है, यह कहती है कि भाई सबसे पहले तो 3 pillar है, prevent, monitor, intervene, common sense है, सबसे पहले तो prevent कीजिए कि भाई, pest को लगने ही मत दीजिए, तो क्या कीजिए सबसे पहले तो build up of pest को होने के पहले ही intervene कीजिए, prevent कीजिए, तो crop rotation ऐसे cultural practices को follow कीजिए, irrigation ध्यान से कीजिए, so that tillage कीजिए, so that क क्या हो कि कम से कम भाई जो हमारा खेत है, उसमें pest का प्रकोप ना हो, इसके सिवा क्या कीजिए, best crop varieties का इस्तमाल करें, ऐसे crop varieties लें, जो कि pest persistent हो, pest से जो लड़ने में सक्षम हो, जैसे की हो सकता है कि आप BT cotton का इस्तमाल करें, bacillus tillum genesis वाला, तो उसमें आप देखेंगे, त तो कुछ certain pest से वो लड़ने में सक्षम होते हैं, उनमें certain pest नहीं लगते हैं, तो इस प्रकार के आप crop varieties चुने, फिर क्या करें, monitor करते रहें, यहना field को inspect करें, देखें कौन सा pest लग रहा है, identify करें कौन सा pest लग रहा है, और एक बार identify कर लिया, उसके अनुसार intervene कीजिए, और cultural technique से भी यह pest manage हो सकता है, तो अब आते हैं मुख्य topic पर, integrated pest management के यह चार steps क्या क्या है, यह चार मिल के क्या क्या अलग अलग प्रकार है pest management के, आए इनको देखते हैं, सबसे पहला प्रकार है, integrated pest management में one of the methods of pest intervention method है, physical method, तो mechanical and physical method कहते हैं, इसको यह क्या हुआ, यह physically pest को control करना है, pest को block करना है, kill करना है, या कुछ ऐसा करना है कि environment उस pest के रहने के लिए unsuitable हो जाए, तो जैसे क्या हो सकता है, अगर चूहे आ रहे हैं, तो इस प्रकार का आप trap लगा सकते हैं, traps for rodents लगा सकते हैं, तो यह क्या है, यह एक तरीका है physical pest management का, वैसे यह तो मैं आपक traps होते हैं, आप देखेंगे tamilnadu अगरा है, कासी जादा इस प्रकार के traps, अलग-अलग लखडी के होते हैं, वो इस्तमाल किये जाते हैं, तो इस प्रकार का trap लगा सकते हैं, या फिर आप क्या कर सकते हैं, आप mulches का इस्तमाल कर सकते हैं, especially कहीं पर अगर weed की समस्या है, plastic की sheet लगा दी है, so that अब इस crop के आसपास में कोई भी weed नहीं grow होगा, उसको न मिट्टी में जो भी होगा, जीव, ना plant weed होगा, उसको ना sunlight मिलेगी, ना उसके पास space है, grow करने के लिए, तो obviously वो अपने आप grow ही नहीं होगा, तो ये भी एक तरीका है, mulches कर सकते हैं, ये भी उस्तमाल में लाया जाता है, इस प्रकार के barrier होते हैं, तो वैसे ही चुहूं का भी barrier हो सकता है, मुझबूत वाला कुछ बनाएं, तो इस प्रकार के screen लगा सकते हैं, जो कि birds को, insects को, पोईड पॉधों से या जो भी हमारा agricultural produce है, या जो खेती यहां पर हो रही है, तो उस crop से वो बचा सके, this is physical method, physically आपने pest को हमारे crop तक पहुचने से रोग दिया, next होता है chemical method आप सब जानते हैं, chemical control मतलब, pesticide का इस्तमाल करें, herbicide का इस्तमाल करें, chemicals का इस्तमाल करें, तो integrated pest management कहती है, pesticides अभी इस्तमाल करें, जब सच में उसकी जरुरत हो, और अन्य approaches को भी ध्यान मे लाएं, physical approach, cultural approach, biological methods, सबको integrate करके use करें, सिर्फ pesticide पर ही जोर ना दें, तो pesticide अगर आप देखें, तो इसी प्रकार से इस्तमाल करना है, कि जो लोगों पे इसका harm है, वो least possible हो, minimal usage होना चाहिए, and targeted होना चाहिए, जो pesticide है, वो किसी pest को target करते हुए मारे, तो pest identify कीजिए, और उ इससे क्या होगा, broad spectrum pesticide ना लाएं, targeted pest को मारने की कोशिश करें, तो selective होना बहुत ज़रूरी है, and air, soil, water quality तभी हम बचा पाएंगे, वैसे ही वो कहते हैं कि spray, pesticide का spray करना, avoid करना चाहिए, जहां तक possible है, कुछ limited इलाकों में spot spray कर दें, जिसे कि बस weed देखे, बस उसी के ऊपर चड़काओ करें, generalized चड़काओ, avoid करें, तो यह क्या होगा, chemical method हो गया, next होता है, biological method of pest control, तो biological control हो गया, कि जो भी pest हैं, उनके कुछ natural enemies होंगे, तो उनको harness करें, predators, parasites, pathogens, competitors, उनका इस्तमाल करें, जैसे कि आप देख सकते हैं, इस तस्वीर में, तो कई बार खेत में, इस प्रक चारा खाना शुरू कर देते हैं, जैसे यहां पर आप देख रही, एससे आप यहां पर देख रहे हैं, Colorado potato larva है, तो यह जो पौधा है, उसको खा के खतम कर देगा, तो वहीं पर इस प्रकार के एससे न बग का इस्तमाल कर सकते हैं, वो क्या करेंगे, इसको खा जाएंगे, तो आप देख सकते हैं, अससे बग feeding on Colorado potato larva, वैसे ही, आप इस प्रकार के इंसेक्ट छोड़ सकते हैं, जो की weeds को identify करके, सिर्फ उन्हीं के root में जाके, उनके root को खाना शुरू कर दे, तो weeds मर जाएं, तो इस प्रकार के आप insects ढूंड सकते हैं, वैसे ही, आप weeds को identify करके, उनक साप रखें, तो कई खेतों में इसलिए कई बार साप रहते हैं, non poisonous नेक होते हैं, साप खाते हैं, अन्य कीडों को खाते हैं, तो खेत में पिस्ट इस प्रकार से दूर रहते हैं, तो this is biological control, तो अलग अलग चीज़ें इस्तमाल की जा सकती हैं, वैसे ही, हमने parasitoid देखा, इस प्रकार के जीव, जो की खेत में crops को damage कर रहे हैं, उनके शरीर मट जाके अंडा दे दे और उससे वो मर भी जाए फिर, तो इस प्रकार के parasitoids को promote करें, या फिर GM crops, आज के time में आप देखें, तो वो एक प्रकार का pathogen रखते हैं, अपने cell में, तो GM crops की बात करें, तो जैसे क bacillus thiringenesis, एक plant, इन plant में एक genes add किया जाता है, तो ये genes क्या होता है, एक pathogen होता है, ये toxic होता है, बीटल्स के लिए, caterpillars के लिए, तो वो gene हम add कर देते हैं, और उस प्रकार का crop इस्तमाल करते हैं, तो उससे बीटल्स, caterpillar और इने प्रकार के जीव, दूर रहते हैं, तो damage नही cotton, obviously, बहुत broad spectrum नहीं है, कुछ, जैसे आप मुझे मालू में comment में बताएंगे, सर, बीटी cotton इस्तमाल किया, फिर भी pink ball worm की समस्या रह गई, तो जी हां, वो तो रहेगी हमेशा, nothing is 100%, तो वो भी evolve करते हैं, जीव भी सामने वाले, वो भी अपना defense mechanism मजबूत करते जा रहे हैं, इसको भी हम change करते रहें, तो यह हो गया biological method, next होता है cultural method, pest intervention का, तो cultural control हो गया, दोस्तो प्राक्टिस, ऐसे प्राक्टिस जो की, आप देखें, तो pest का reproduction, dispersal, survival, pest का establishment, इसको reduce कर दें, जैसे की irrigation practice को बदले, है ना, irrigation अगर आप बहुत जादा कहीं पर पानी डाल रहे हैं, तो उ उनमें कई प्रकार के plant के root में disease लग सकते हैं, कई प्रकार के weeds उस पर आक्रमन कर सकते हैं, तो watering practice improve करें, वैसे ही plowing करें, regularly, आप देख सकते हैं, आप फ्लोड फैलो field है, जब field खाली होता है, फैलो management है, उस अग उसमें plowing करें, plowing करने से क्या हो जाएगा, mechanical tilling करें, plowing करें तो weeds कहीं न कहीं खतम हो जाते हैं, वैसे ही weed अगर मिले, तो hand pulling करें, हाथ से खीचें, और roots तक सब कुछ निकाल दें, या फिर controlled burning करें, खेत में कहीं पर, यदी कोई infested area हो गया है, जहाँ पर weed लग गया है, तो उसमें controlled burning का इस्तमाल करें, जला दें, वैसे ही good clean seed use करें, hygiene maintain करें, वैसे ही आप देखें, तो crop rotation का practice करें, crop rotation में specially ध्यान रखें, कि एक cycle से, एक season से, दूसरे season में जब आप जा रहे हैं, जब आपना crop बदल रहे हैं, तो crop same family का ना हो, अलग family को belong करें, क्योंकि अगर same family का होगा, तो पहले season में, जो weeds थे, वो second season में भी कायम रहेंगे, लेकिन अगर आप family ही बदल देते हैं, तो ये weeds पहले season में तो grow कर रहे थे, pest grow कर रहे थे, लेकिन ये pest के पास second season में कुछ रह नहीं जाएगा, तो इसलिए crop rotation में इस प्रकार की practices रखें, तो ये क्या है, ये सारे cultural methods है, pest intervention के, तो हमें क्या करना है, integrated pest management में, physical, chemical, biological and cultural methods सभी को integrate करना है, जाहिर सी बात है, जब आप integrate कर रहे हैं, तो सबसे पहले तो कौन सा method हमें use करना है, cultural method यूज करना है, उसके बाद भी बात ना बने तो physical पे जाना है, उसके बाद भी बात ना बने तो biological और finally थोड़ा सा chemical, तो क्योंकि जैसे जैसे आप cultural से उपर जाते जा रहे है toxicity क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है, आप prevention है, यहां तक prevention था, कि आपने क्या किया cultural methods जब use किये, कुछ physical method रखा है ना, आपने सांप वगिरा रखे, barriers रखा, तो इस अप prevention था, पेस्ट को आने के पहले ही, आप तयार थे, जैसे जैसे आप उपर जा रहे हैं, आप intervention वाले approach पर move कर रहे हैं, याने पेस्ट आने के बाद आप intervene कर रहे हैं, छड़काओ विड़काओ शुरू कर रहे हैं, तो integrated pest management में यह पिरामिड है, जिसमें हमें ध्यान रखना है, कि cultural सबसे ज़्यादा है, सोड़ा physical, फिर biological and last में chemical, यही आपको जानना है, यही आपको जान कर रहे हैं, तो आप देख सकते हैं, यह test series है, आप देख सकते हैं, 28 test है, जिसमें 20 GS और 8 CSAT के test है, 3,149 रुपे में है, वहीं अगर आप 12 महीने के लिए 56 test लेते हैं, यह 6 months के लिए ही थी, 12 महीने वाली 56 test है, 40 GS, 16 CSAT, इसकी कीमत है 4,409 रुपे, यह तब है जब आप KC10 code का इस्तमाल करते हैं, तो याद रखिएगा KC10 code से ही आपको 10% off मिल रहा है, इसके सिवा बहुत सारे test series के features है, इसमें trackers है, indicator है, आप कैसा perform कर रहा है, personalized report आपका बन रहा है, multiple times आप एक test को attempt कर सकते हैं, इसके सिवा new combo week भी हम रन कर रहे हैं, flat 22% off, with combo 10% with educators code KC10 आपको मिल रहा है, 18 months plus combo की कीमत है, 3898 रुपीज, 18 months icon एक combo है, 76176 रुपीज, icon एक subscription है, one to one live mentorship है, main question answer practice है, study planner है, और open house में आप बोल भी सकते हैं, इसके सिवाद CSE combat, CSE special हम रन कर रहे हैं, KC10 code का, फायदा उठा है, plus subscription की एक साल की कीमत है, 46791 रुपीज, एक साल की की कीमत है, 67041 code जिससे आपको guidance and mentorship भी मिलती है, एक साल की कीमत है, optional की 24,750 रुप है, loan की भी facility है, नीचे link मिलेगा, loan के लिए apply आप कर सकते है, one to one live mentorship भी मिलती है, iconic में बहुत जबरदस benefit है, तो आप देख सकते हैं, books भी मिल रहे हैं, साथ साथ आपको discuss भी कर सकते हैं, doubt solving भी हो रही है, free mega test series है, इसका हिसा बन सकते है, UPCSB batches हम run कर रहे है, Hindi, English, bilingual, एक साल, दो साल के अलग-अलग batches है, तो इनका फाइदा ज़रूर उठा है, mission two year batch को साथ देख सकते हैं, screen पर, thank you so much for joining, have a great day.